हेलो दस्तों आज की इस वीडियो में हम लोग 100 से भी ज्यादा इंडियन मचली का नाम पिक्चर के साथ इंग्लिस और हिंदी में जानेंगे पहला है बकस, बकस फिस का इंग्लिस नेम होता है हलिबट, हलिबट मिन्स बकस नेक्स्ट है पन्नी मिन, इसको इंग्लिस में काते हैं जीव फिस, जेव फिस मिन्स पन्नी मिन नेक्स्ट फिस है यह सुर्मई, जिसको में लोग 209 भी काते हैं, इसको इंग्लिस में किंग फिस काते हैं ये है हिलसा फिस, इसको भींग मचली भी करते हैं, इसका इंगलिस होता है हेरिंग, ये है मुलेट, मुलेट मचली को इंगलिस में करते हैं गौट फिस, गौट फिस मिन्स मुलेट, ये है चिपकली मचली, इसको इंगलिस में करते हैं लिजाड फिस, ये मचली का नाम है इसको इंग्लिस में काते हैं मैक्रिल, मैक्रिल मींस बंगडा, ये है बोई, इसको सेवटो भी काते हैं इस मचली को, इसको इंग्लिस में मुलेट काते हैं, इस मचली का नाम है मुरल, इसको इंग्लिस में मुरेल काते हैं, इस मचली का नाम है चांद मचली, चांद मचली को मुन फिस काते हैं इस मचली का नाम सरगट्टा है इसको इंगलिस में सिल्वर बेली फिस काते हैं सिल्वर बेली फिस मिन्स सरगट्टा इस मचली को सुनहरी मचली काते हैं और इसको इंगलिस में गोल्ड फिस काते हैं इस मचली का नाम है संबुक, इसको सिपी मचली भी काते हैं, इसको इंगलिस में मुसेल काते हैं, यह मचली का नाम है चूरा, चूरा मचली का इंगलिस नाम है टूना, यह है पॉपलेट, पॉपलेट मचली को इंगलिस में काते हैं, सिल्बर पॉम्फरेट, इस मचली को मूर इसको इंगलिस में कहते हैं सीर फीस, यह मचली है काटेदार मचली, इसको इंगलिस में स्पाइनी इल कहते हैं, इस फीस को मनकोई या समूद्र फेनी या कलमरी मचली कहते हैं, इसको इंगलिस में स्कूड मचली कहते हैं, यह मचली का नाम है गप्टी मचली, इसको इंगलिस इस मचली का नाम है सपेद पफर मचली, वाइट इस पोटेड पफर फिस, यह मचली का नाम है मिरीगल मचली, इसको इंग्लिस में भी मिरीगल फिस ही कते हैं, इस मचली का नाम है जेंडर मचली, इसको इंग्लिस में भी जेंडर फिस ही कते हैं, इस फिस का नाम है जेली फिस इसको इंग्लिस में जली फिस ही काते हैं इस फिस का नाम है वेला इसको इंग्लिस में वेला ही काते हैं इस फिस का नाम है गुपा मचली गुपा मचली को इंग्लिस में बोलते हैं टर्बोट इंडियन फिस इस फिस का नाम है चोचवाला सेल्मन इसको इंग्लिस में हम लोग baked salmon काते हैं इस fish का नाम है कटाई मचली इसको इंग्लिस में काते है white bait इस fish का नाम है albacory इसको इंग्लिस में काते है elephant tuna इस fish का नाम है bobley bobley को इंग्लिस में काते है bomber duck bomber duck means bobley मचली इस fish का नाम है halwa मचली इसको इंगलिस में हम लोग काते है बलेक पंप्रेट इस फिस का नाम है इंडियन पापडा इसको हम लोग पापटाई भी काते है इसका इंगलिस नाम है बटर फिस ये फिस का नाम है दंतुली मचली इसको इंगलिस में काते है डेंटिकल हेरिंग इस फिस का नाम है हिलसा मच काते हैं इसका इंग्लिस नेम है डॉल्फिन फिस ये मचली है चप्टा मचली इसको इंग्लिस में फ्लेट फिस काते हैं इस फिस का नाम है सिंघारा या तो संग्दम भी काते हैं इसका इंग्लिस नेम है केट फिस इस फिस का नाम है तीसरियो तीसरियो को इंग्लिस में काते इस मचली का नाम है खंपी इसको इंगलिस में काते हैं क्रेवल्ले इस मचली का नाम है गब्रो इसको इंगलिस में काते हैं कोड इस मचली का नाम है बोसा इसको चप्टी मचली भी काते हैं इसका इंगलिस नाम है कतला यह फिस का नाम है सूर्मई इसका इंगलिस में काते हैं bluefish you cloves का नाम है राणी मचली इसको इंगलिस में काते हैं फिन ब्रीम मचली मचली को का तहने हैं कलवा या क आप Mom कर दीन से करिमीन केर्य मन कर்माल महां इंगलिस में काते हैं birth sport इस मचली का नाम है क्ले कर इसका इंग्लिस नाम है पर्च यह मचली का नाम है कवाई इसको कोई मचली भी कते हैं इसको इंग्लिस में पर्च क्लाइबिंग भी कते हैं इस दोनों का इंग्लिस नम अलग अलग है पर हिंदी नम सेम ही है इस मचली का नाम है पॉपलेट इसको इंग्लिस में कते हैं पॉम इस मचली का नाम है जिंगा या तो चिंगरी भी कते हैं कहीं कहीं इसको चेमेन या संगत नाम से भी जना जाता है तो इसका इंग्लिस नेम है प्रॉंस प्रॉंस मिस जिंगा मचली यह मचली का नाम है रानी मचली का इंग्लिस नाम है रेड स्नेपर इस मचली का नाम है राव मचली नाम है आरा मचली इसको हम लोग इंग्लिस में 100 फिस भी कते हैं नेक्स्ट फिस इ उसका नाम है मेगालोडन शार्क इसको इंग्लिस में मेगालोडन सार्क ही कते हैं next dish is peed way इसको इंग्लिज में हम लोग shark dynes कते हैं इस फिस का नाम है mori कहीं के इसको जोरी भी कते MR. इसको इंग्लिज नेम है shark मुचली इसको बलते है सफेद shark इसको हम लोग इंग्लिज में कते है रहता है इसलिए इसको hårhohead shark कते है इसको इंग्लिस में भी hammerhead shark ही कते हैं इस मचली का नाम है humpback whale इसको इंग्लिस में भी humpback whale ही कते हैं next मचली है grey doll field इसको इंग्लिस में कते हैं grey doll field इस मचली का नाम है killer whale इसको इंग्लिस में कते है killer whale इस मचली का नाम है reptie इसको mural भी कते हैं इसको इंग्लिश में कते हैं Soul Fish, इस मचली का नाम है Whale, इस मचली का नाम है Long Biged Dolphin, इसको इंग्लिश में भी Long Bigged Dolphin ही कते हैं next fish है वो है bottle nose dolphin इसको इंग्लिस में भी bottle nose dolphin ही कते हैं इस मचली का नाम है सफेद jellyfish इसको इंग्लिस में कते हैं white jellyfish इस मचली का नाम है bluefin tuna fish इसको इंग्लिस में bluefin tuna fish ही कते हैं next fish है वो है angel fish इसको इंग्लिस में भी angel fish ही कते हैं इस मचली का नाम है Royal Angel Fish इसको इंगलिस में भी Royal Angel Fish ही काते है Next Fish है Silver Angel Fish इसको हिंदी में भी Silver Angel Fish ही काते है Next Fish है वो है Juvenile Emperor Angel Fish इसको हिंदी में भी Sam नाम से जाना जाता है Next Fish है वो है African Catfish इसको हिंदी में भी African Catfish ही काते है Next Fish है वो है Blue Spotted Sting Gray इसको हिंदी में भी blue spotted sting grey ही काते हैं Next fish है वो है कच्छवा इसको इंग्लिस में turtle काते हैं Next fish है वो है sting grey इसको इंग्लिस में भी sting grey ही काते हैं Next fish है वो है तिलपिया मचली इसको हम लोग तिलपिया मचली ही काते हैं Next fish है motoro sting grey इसको हिंदी में भी मोटोरो इस्टिंग गरे ही काते हैं नेक्ट फिस है वह है अलक्ट्रिक केट फिस इसको हम लोग हिंदी में भी अलक्ट्रिक केट फिस ही काते हैं नेक्ट फिस है वह है स्वोर्ड फिस इसको हिंदी में भी स्वोर्ड फिस ही काते हैं नेक्स्ट फिस है वह है बेटा मचली इसको इंग्लिस में बेटा फिस काते हैं नेक्स्ट मचली है वह है रिवन मचली इसको इंग्लिस में रिवन फिस काते हैं नेक्स्ट मचली है वह है सीबास इसको इंग्लिस में भी सीबास ही काते हैं नेक्स्ट फिस है वो है सिप्या इस्टिंग ग्रे इसको हिंदी में भी सिप्या इस्टिंग ग्रे ही कते हैं नेक्स्ट फिस है वो है स्टोन फिस इसको इंगलिस में भी स्टोन फिस ही कते हैं नेक्स्ट है सन फिस इसको इंगलिस में भी सन फिस ही कते हैं नेक्स्ट फिस है टोर फिस, इसको इंगलिस में टोर फिस ही कते हैं, नेक्स्ट है एंगलर मचली, इसको इंगलिस में भी एंगलर मचली ही कते हैं, नेक्स्ट है नॉर्थन पाइक, इसको इंगलिस में नॉर्थन पाइक ही कते हैं, नेक्स्ट फिस है मड़ स्किपर, इसको इ इंग्लिस में भी बड़ा कोड़ा ही करते हैं आज किस वीडियो में इतना ही अगर 100 से ज़्यादा एनिमल का नाम अगर आप जाना चाहते हैं तो इस वीडियो को देखें और अगर इसी तरह का 100 से ज़्यादा वेजिटेबल का नाम जाना चाहते हैं तो इस वीडियो को देख